हलो फ्रेंट्स वेलकम बैक तो आज का वीडियो हमारा रहने वाला है इसमें हम बात करने वाला है डिरेक्टरेट आफ अनिमल हजबेंडरी और शिप हजबेंडरी में जो भी डिस्टिक वेकेंसी आपकी डिस्टिक वैस वेकेंसी और काफी बड़िया वेकेंसी आपकी रहने वाली है और basic qualification इसके लिए क्या रहेगी कौन सी post रहेंगी और कौन-कौन in post के against apply कर सकता है ship husbandry में जो district animal and ship husbandry में vacancy आई हुई है तो चलिए start करते हैं आज की important वीडियो को चैनल से first time जुड़े तो subscribe कर लीजिए jobs update आपको regular basis पर मिलते रहेंगे अब चलिए इसके official notification को चैक करते हैं और आगे बढ़ते हैं तो जहां पर हम बात करते हैं जो advertisement है आपकी district ship husbandry department में इसमें बात करें आपकी जो veterinary health worker, veterinary pharmacist, x-ray technician, laboratory technician इन सब की जो vacancy है वो आई हुई है जहां पर हम बात करने वाले हैं district ship husbandry office ले में जमुएन किश्मीर ले में ये vacancy जो आई हुई है जिसमें आपकी contractual post आपकी रहने वाली है नमबर आप vacancy चार है बैटनरी और health worker, veterinary pharmacist की जिसमें आपको 30,000 रुपया मंत का दिया जाएगा x-ray technician का 40,000, laboratory technician का 30,000 पर मंत का आपके पास डिपलमा या डिगरी होने चाहिए बैटनरी फार्मसी में x-ray technician आपके पास डिपलमा होना चाहिए x-ray का laboratory technician में medical laboratory और टेकनालजी का आपका डिपलमा होना चाहिए और जो appointment आपकी 6 मंत के base पर किये जाएगी जो interview आपका 7 दिन के बाद जो notification पबलिश किया गया है उसके 7 दिन के बाद जहां पर जो publish है वो कि 19.9 की publication date है और इसके बाद 7 दिन बाद करे तो 19.26 जाने की 27 को आपका इसका जो interview है वो conduct किया जाएगा और जो आपका अपना resume आपको वो आपको whatsapp number भी दिया गया है email भी दिया गया है इस पे आप बेश सकते हो अपना resume और आप अपनी जो इस पे आपको notify कर दिया जाएगा कि आपको कब अपने interview देने जो आना है तो यही कुछ important update था आपकी ship husbandry की vacancy को लेके अगर इसके regarding कुछ doubts हों तो comment section में जरूर पूशें आज के इस video part में बस इतना ही